बजली के करंट से 11 वर्थिय बच्चे की मौत परीजनों ने बजली रहक के अधिकारियों को मोके पर आने और कार्रवाई की किमांग बिजली के पॉल से कलंब तूट कर इस्टेक से हुआ टच और फिर इस्टेक में उतरे करंट की चपेट में आने से 11 वर्षिया बच्चे की मौत हो गई नमस्कार आप देख रहे हैं Live In New 24 चैनल और मैं हूँ हरियोंग सिंग वर्मा आईए चलते हैं हापुड जनपत हापुड जनपत के गड़ मुक्तेशवर कोतवाली के बदरखा गाउं में रविवार को बिजली के करंट की चपेट में आने से मौमीन के बेटे आनस की मौत हो गई गड़ मुक्तेशवर पुलिस मौके पर पहुंची और बच्चे के सब को कबजे में लिया लेकिन इससे पहले गिरामेडों ने बिजली विवाग के अधिकारियों को मौके पर आने की मांग की है हलका इंचार्ज S.I. अर्मान एहमत की माने तो S.P.O. बिजली विवाग के आने के बाद तहरीर के बाद कारवाई की जाएगी बच्चे के सब को पोस्ट मार्टम के लिए भेजा जा रहा है हापुर से तुर्वेश तुमर की रिपोर्ट खावरों का सिलसिला जारी रहेगा बने रहें लाइब इन्विट के साथ धन्यवाद